हलो व्यूवर्स, वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल, मैं हूँ पूजा लूत्रा, दोस्तों स्पार्कलिंग वाइट टीथ आपकी पस्नालिटी में, आपकी स्माइल में चारचांद लगा देते हैं और इसके विपरीद, पीले दांत कई बार एंबरस्मेंट का कारण बनते हैं, जैसे पान, गुटका, आदी का सेवन करना, चाय या कौफी ज्यादा पीना, दांतों की सही सफाई ना करना या फिर किसी दवाई की वज़़ए से भी कई बार दांत पीले पड़ जाते हैं, यदि आप ही दांतों के पीले पन से परेशान हैं, तो आप आगे बताएज दाटों का पीलापन दूर कर सकते हैं कि दाटों का पीलापन दूर करके उन्हें स्पार्कलिंग वाइट बनाने का पहला घरेलू उपाय है तुल्सी तुल्सी के पत्तों को तुखाकर आप पाउजर बना लीजिए और फिर इस पाउजर को अपने टूथ पेस्ट में मिलाकर ब्रश कीजे, तुलसी गांतों को चमकाएगी ही, साथ ही साथ आपके दातों और मसूरों के कई रोगों छिन दाना चमकाएगी पीले दातों को मोतियों की तरह से चमकाने गली रेमेडी है संत्रे के छिलकों का पाउडर आप संत्रे के चिलकों को सुखा कर उनको पीस लीचे और पाउडर बना लीचे और ब्रश करने के बाद संत्रों के चिलके के पाउडर से आप दातों और मसूडों पर हलके हलके हाथों से मसाज कीचे संत्रे के चिलके में मौझूद विटमिन सी और केल्शियम आपके दातों को मोतियों की तरह से चमकाएंगे और उन्हें मजबूत भी बनाएंगे अगर आप हफ़ते में दो तीन बार नीम के दातों का प्रयोग करेंगे तो आपके दात कभी पीले होंगे ही नहीं नीम दातों को naturally white तो करता ही है साथी साथ नीम में antibacterial और antiseptic properties होती है जो की दातों की सभी problems को दूर करती है baking soda या खाने वाला soda भी दातों का पीला पन हटाने में बहुत ही beneficial है दातों को प्रश करने के बाद थोड़े से baking soda में कुछ बूंदे नीमू के रसकी मिलाएं और एक थिक paste बना लें और फिर टूथ प्रश की सहायता से इस baking soda paste से दातों की मसाज करें हफ्ते में दो बार इस उपाई को यूज़ करेंगे तो आपके दातों का पीलापन धीरे धीरे गायब होने लगेगा इसके अलावा दातों का पीलापन दूर करने के लिए सबसे पुराना नूस्खा है नमक नमक में दो से तीन बुंदे सरसों के तेल की मिलाकर आप दांतों पर टूथ प्रश या उंगली की सहायता से मसाज कीजिए आपके दांत फोरण चमक उठेंगे नेक्स्ट रेमेडी है तेज पत्ता तेज पत्ते को आप बारीक बारीक पीस लीजिए और इस तेज पत्ते के पाउडर से हफ़ते में दो तीन बार टूथ प्रश की सहायता से मालिश कीजिए कुछी दिनों में आपके दांतों का पीला पन दूर हो जाएगा अगला उपाय है स्ट्रॉबरी स्ट्रॉबरी में मैलिक एसिड होता है जो की दांतों का पीला पन खत्म करता है और उन्हें चमकदार बनाता है स्ट्रॉबरी के गूदे में थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिलाकर हफ़ते में दो तीन बार ब्रश करेंगे तो अपके दांतों की पीली परत उतर जाएगी तो ये थे दांतों का पीला पंदूर करके उन्हें सफेद बनाने के उन्हें चमकदार बनाने के और मोतियों की तरह से चमकाने के कुछ घरेल उपाए आप ही इने यूज़ कर सकते हैं और इनका फाइदा उठा सकते हैं अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक के बटन पर हिट करना मत भूलिए आप सोशल मीडिया पर इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं ताकि आपके फ्रेंड्स और रेलेटिव भी इससे फाइदा उठा सकें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीज़े ताकि नए अप्लोड के अपडेट्स आपको मिल सकें एक अच्छी सी जानकारी लेकर मैं आपके पस फिराऊंगी तब तक के लिए स्टे जपे बहुत प्राइब एंसे सब्सक्राइब कर आपके लीसे लेकर प्लोड का इस. कर लेकर भीज़े बहुन हुआ है नहीं कि अन्यूटन मेरे और मेरे लेकर अभीज़्ेट लेकर उर्चाइब आपके लिए खीज़ेवे गीज़े।